बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन सांभर की रेसिपी। बहुत ही कम तेल में बनने वाले इस सांभर पर जब तड़का डालेंगे तो पूरे घर में इसकी महक आएगी। सब्जियों से बनने वाला ये सांभर काफ़ी हेल्दी भी होता है। तो चलिए टेस्टी सांभर को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। तो उसके लिए देखिए, ये जो मेज़रिंग कप आता है ना, आधा कप मैंने तुअर की दाल ली थी, जो अरहर की दाल होती है ना वो, तो उसे अच्छी तरह से धोकर मैंने 15 से 20 मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख दी थी। अब 20 मिनट हो गए हैं, ये दाल को हम कुकर में डाल देते हैं। अब यहाँ सब्जियाँ डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए सब्जियों में मैंने 3 टमाटर ली हूँ मीडियम साइज़ के और 2 टुकड़े में काट ली हूँ। यहाँ पर थोड़ी सी प्याज है, जाड़ी मोटी कट करके ली हूँ और पम्पकिन के 5 से 6 टुकड़े हैं। देखिए इस तरह से पम्पकिन आता है ना, पम्पकिन को पोला और कद्दू भी कहते हैं। तो ये पम्पकिन के टुकड़े ले लिए बड़े काट कर मैंने। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, इसकी जगह पर आप लौकी यानी दूधी भी ले सकते हो। और यहाँ पर एक छोटा बैंगन लिया है, उसे भी बड़े टुकड़े में काट ली हूँ मैंने। और एक गाजर था तो इसे भी मैंने लंबे टुकड़े में काट कर ले ली हूँ। एक छोटे साइज़ का आलू था तो इसे मैंने इस तरह से टुकड़े में काट ली हूँ। इसके अलावा देखिए सब्ज़ी में मैंने सहजन ली हूँ, तो 2 से 3 फली है सहजन की। सहजन को हम लास्ट में डालेंगे क्योंकि दाल के साथ गलाएंगे ना तो बहुत जल्दी गल जाती है। आपके पास इसमें से सब्जियां जो भी हो आप उसे डाल सकते हो और कम हो तो भी कोई बात नहीं। तो ये सभी चीज़ें डाल देते हैं हम। अब गैस चालू कर देंगे हम। साथ ही में बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं, इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है सांभर में। छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर है और 1 चम्मच तेल लिया है। दाल कुकर में से बाहर ना आए ना, इसके लिए 1 चम्मच तेल डाल देते हैं तो गलते टाइम पर कुकर में से बाहर नहीं आती है। अब इसे मिक्स कर लेंगे। इसके अलावा आपको जो सब्ज़ी पसंद हो तो आप इसमें डाल सकते हो और अगर कुछ सब्जियां नहीं है तो कोई बात नहीं, कम सब्ज़ी में भी आप ये सांभर को बना सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब इसमें हम पानी डालेंगे, तो 2 गिलास पानी डाल देती हूँ मैं। एक बार मिक्स करके कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे हम और मीडियम फ्लेम पर 5 से 6 सीटियाँ लगा लेनी है। यहाँ पर कुकर की 5 सीटियाँ हो गई है और मैंने गैस बंद कर दिया था तो कुकर का सारा प्रेशर निकल गया है। तो यहाँ पर दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल को मैंने भिगा कर ली थी ना, इसकी वजह से दाल अच्छी तरह से गल गई है और इसे घोटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सब्जियाँ भी अच्छे से पक गई है इसमें। अब इसमें हम सहजन डाल देंगे। तो यहाँ पर दो, दो से 3 सहजन की फली है यानी ड्रम स्टिक।
अगर इसे सब्जियों के साथ पहले ही हम गला लेते ना तो ये ज़्यादा गल जाती और उसके जो रेशे ना तो वो मुंह में आते तो अच्छे नहीं लगते, इसीलिए मैं इसे अभी डाल रही हूँ। अब गैस चालू कर देंगे हम और इसमें मसाले डाल देते। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच लाल मिर्च ली हूँ, ये मिर्च बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं है, मिर्च आप अपने हिसाब से कर दे। एक चम्मच धनिया पाउडर है, थोड़ी सी मैंने हल्दी पाउडर भी ली है, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर है, नमक है टेस्ट के मुताबिक। इसे एक बार मिक्स कर देंगे और इसमें अब सांभर के हिसाब से हमें पानी डाल देना है और 10 से 12 मिनट के लिए अच्छी तरह से इसे गलने देना है ताकि सहजन की फल्ली भी हमारी अच्छे से गल जाए। तो यहाँ पर मैं पानी डाल देती हूँ। सांभर जो है देखिए थोड़ा सा पतला ही होता है, तो उस हिसाब से आपने इसमें पानी डाल देना है। रेस्टोरेंट वगैरह में आपने सांभर खाया ही होगा ना इडली डोसे के साथ, तो आपने देखा होगा कि सांभर थोड़ा सा पतला होता है लेकिन बहुत ही अच्छा टेस्ट वाला होता है। तो मैंने यहाँ पर दो ग्लास पानी डाल दी हूँ। साथ ही में हम इमली का पल्प भी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार चम्मच इमली लेकर इसे पंद्रह मिनट के लिए भिगो कर रखी थी। तो इमली अच्छी तरह से भीग चुकी है, इसे छान कर डाल देंगे। तो इमली का पल्प डाल दिया है मैंने। आप चाहे तो इसमें थोड़ा पानी और डाल सकते हो। अभी सहजन हमारी कच्ची है तो इसे 10 से 12 मिनट के लिए हम अच्छे से उबलने देते हैं। ये देखिए 10 से 12 मिनट हो गए हैं और सांभर में बहुत अच्छा उबाल आ गया है। सहजन को भी हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए सहजन भी बहुत अच्छी तरह से गल गई है। अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच सांभर मसाला। तो यहाँ पर मैंने सांभर मसाला ले ली हूँ, बाज़ार में ये तैयार पैकेट मिलता है इस तरह से, तो वो दो चम्मच डालना है। तो इस तरह से चम्मच पर डालकर फिर मैं डाल देती हूँ ताकि सांभर में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और कलर देख सकते हो आप सांभर का कि कितना बेहतरीन दिख रहा है। एक बार अच्छी तरह से सांभर मसाले को मिक्स कर देते हैं और बस थोड़ा सा तड़का करना बाकी है, फिर गर्मा गर्म हमारा सांभर तैयार हो जाएगा। तो अभी इसे साइड पर रख देती हूँ और सांभर के लिए हम तड़का कर लेते हैं। सांभर के तड़के के लिए एक बड़ी सी कढ़ाई मैंने रख ली हूँ। आप चाहे तो तड़का करके कुकर में भी डाल सकते हो, क्योंकि सांभर तो वैसे भी हमारा पूरा पक ही चुका है, बस तड़का बाकी है। तो मैं इसी कढ़ाई में डालने वाली हूँ, इसीलिए दो चम्मच तेल डाल देती हूँ तड़के के लिए। तेल गरम हो गया, उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई के दाने और इसे अच्छी तरह से तड़कने देते हैं। साथ ही में हमने देखिए सूखी लाल मिर्च ली है तीन से चार और एक छोटा चम्मच ज़ीरा लिया है। थोड़ी सी हींग भी डाल देते हैं फ्लेवर के लिए, अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप भी कर सकते हो। इसे थोड़ा सा मिला देंगे।
अब इसमें डालेंगे हम करी पत्ता। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे कड़ी पत्ता ले लिए फ्रेश। गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे हम। एक चम्मच लिए कसूरी मेथी, इससे भी बहुत अच्छी खुशबू आती है। और दो चम्मच बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हम हल्का सा सुनहरी होने तक फ्राई कर लेते हैं। सांभर में तेल बहुत ही कम जाता है, लेकिन जो भी मसाले हम डालते हैं ना उससे बहुत अच्छी खुशबू भी आती है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए प्याज का हल्का सा सुनहरी कलर आ गया है। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन है, एक चम्मच कूटी हुई अदरक है और एक चम्मच ही कूटी हुई हरी मिर्च है। तो अदरक और हरी मिर्च को कूट कर लेना है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसे भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं हम। तो अदरक, हरी मिर्च और लहसुन को बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, हल्का सा इसका थोड़ा सा कच्चा टेस्ट होता है तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छी तरह से हो गई है। तो गर्मा गर्म सांभर डाल देते हैं हम इसमें। माशाल्लाह माशाल्लाह पूरे किचन में खुशबू आ रही है। अब बस दो मिनट के लिए ही तड़के को सांभर में मिक्स करना है, क्योंकि हमने सांभर को पहली तरह से 10 से 12 मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लिया है। बहुत अच्छा सा इसमें उबाल आ चुका है। तो दो मिनट के लिए तड़के की भी खुशबू हमारे सांभर में आ जाए तो पकने देते हैं दो मिनट के लिए। यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और गर्मा गर्म ये खुशबूदार और मज़े का हमारा सांभर बनके तैयार हुआ है। इसके साथ ही मैंने आज इडली बनाई है और नारियल की चटनी बनाई है। तो इससे पहले मैंने इडली की रेसिपी शेयर की थी, तो आज मैंने सांभर की रेसिपी बनाई हूँ। तो अगर आपको इडली बनाना सीखना है तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हो कि इडली का बैटर किस तरह से तैयार किया जाता है और किस तरह से इडली बनाई जाती है। तो गर्मा गर्म साउथ इंडियन ये सांभर बनकर हमारा तैयार है। आप इसे इडली के साथ, डोसे के साथ या फिर मेदू वड़े के साथ खाइए, बहुत ही मज़े का लगता है। तो चलिए इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। महीने में एक बार हमारे घर पर सांभर और Idli Dosa वगैरह हम बनाते ही रहते हैं। तो ये सांभर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाता है। और अभी ये पक रहा था, जब भी उसी टाइम पर मेरे बच्चे पूछ रहे थे कि मम्मी क्या पका रहे हो, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो आप इसे पकाओगे तब पता चलेगा कि कितनी अच्छी खुशबू आती है इसमें। सब्जियां जो हमने दाल के साथ डाल के बॉईल की थी उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको मेरी आज के सांभर की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे Video को Like और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में मुझे याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।